Hello everyone, मैं विशुजीत सिंग, आप सभी का दीई इन आप पे स्वागत करता हूँ दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 01 का प्राचीन और मद्देगीन समाज पढ़ने जा रहे हैं जिसके अंदर में हम बात करेंगे, एक-एक यूनिट का, ठीक है कि एक यूनिट के अंदर में कितने topics हैं, कितने lessons हैं और किस तरह के questions बन सकते हैं, उनका pattern क्या हो सकता है questions का और exam में कैसे पूछे जा सकते हैं, इसके बारे में हम discuss करेंगे साथ-साथ में short में जानेगे कि उसका answer हम कैसे लिखेंगे, तो वीडियो important होने वाली है, एक-एक यूनिट को खतम करेंगे, टोटल 9 यूनिट है इस वीडियो के इस chapter के अंदर में, इस book के अंदर में, तो हम सभी यूनिट को visit करने वाले हैं, चले start करते हैं, short वीडियो हो यूनिट में पढ़ना है, पहले यूनिट के अंदर में total 5 chapter है, first chapter के अंदर में हम बात करेंगे, सिकार और संग्रहन का, सिकार और संग्रहन के अंदर में total 2 topic आते हैं, सबसे पहला topic हमारा है करमिक विकास का, ठीक है, करमिक विकास, करमिक विकास होता क्या है, देखो आज हम इतंसिल मानव जैसा आज के सवह रूप है वो बना, तो एक बहुत लंबा प्रोसीज रहा, ठीक है? दीरे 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 समय के साथ परिवयर्तन होते हुए, सीखती हुए चीज़ों को, और आज हम मानव सुरूप में है जिसे हम homo sapiens sapiens के तोर पर जानते हैं, ठीक है? सम लोग अपना जीवन जीते थे बालो इनसان तो बनिया पर इनसान का जीवन कैसे जी रहा है ठीक है एक यहाँ पर एक यह टॉपिक भी रहता है जीवन वैपन किस तरस होता था तो जीवन वैपन के लिए नॉर्मल्मल्य उसी कारते थे सिकार भी वह बड़े जानवरों का नहीं करते थे छोटे-छोटे जानवरों का centers में सिकार करते थे दीरे-दीरे वह ओजारों में परिवर्टन हुआ और बड़े जानवरों का सिकार करने लगे यहां पर एक और topic आता है, जिसके अंदर में हम बात करते हैं, ओजारो ओजार का, ठीके, ओजार का विस्तार किस परकार से हुआ, यह topic रहता है, ठीके, कि ओजारो का विस्तार किस परकार से हुआ, तो देखो, पहले में, जो starting में मानव बना, उस समय गया तो ओजारो भारी- पत्थरों के गर्फ बनाते तुमिंट अब तेने समय के साद धीरे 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 धीरीुटे परिवर्टन हुआ और अब को धार्टर बने लगे चोटे बने लगे अध्या नूखिले बने लगे और उनको शिकार करने में उससे आसासाँनी होने लगी तो यहां पर तीन टॉपिक बन जाते हैं इस टॉप चैप्टर के अंदर में करमिक विकास और जीवन भी आपन किस तरह से लोगों का होता था रोजारों का विस्तार किस प्रकार से हुआ ठीक है समझ में आता है यहां पर हम दूसरे चैप्टर की बात करें तो पालक पसु पालने वाला खाना बदोस जो एक जगए जर्ग घूमतू की जीवन भरतीत करते हैं करते हैं सब्सक्ष्ण करते हैं। पूरा यहां पर डिस्क्राइब करके लिखोगे, यहां पर अच्छे नमबर मिल जाते हैं, तीसरा हमारा चैप्टर है, क्रिशी की और संकर्मन, अब देखो, मानव का जनम हुआ, उसके बाद दीरे-दीरे जानवरों को पालने लगा, तो पसुपालक के लाया, जानवरों के साथ था, तो एक जगह से दूसरी जगह जाता था, ठीक है, तो उसको हमने खाना बुदोस का, तो पसुपालक खाना बुदोस का जीवन व्यतीत कर रहा था, इसी स्टेज पर, ठर्डी स्टेज पर, ठीक है, उसके बाद, अब क्रिशी की और संकर्मन होने लगा, क्रिशी की में से जगह विस्थापित होना पड़ता था, मिलनी रिजन क्या होता था कि सूखा पढ़ गया पानी नहीं है, या फिर कुछ और आपदा आ गई या फिर भोजन नहीं है, ये रिजन होता था, पर कई बार क्या होता था था जब एक जगह से दूसरी जगह जाते तो काफी लंबे समय तक एक जगह पर रुख जाते थे तो उसके हिसाब से अपना वातब्रन बना लेते थे खाने पानी की विवस्ता हो जाते थे कई बार कृषी के लिए कुछ चीज़ें उगा देते थे ठीक है तो वहाँ पर जब देरे देरे इस तर से कडने लगे तो यहां से मानव का सुरूप क्रिशी की और संक्रमन की और बढ़ने लगा क्रिशी की और जाने लगा ठीक है तो यहां पर बात करते हैं जब हम क्रिशी की संक्रमन की बात करते हैं यहां पर दो कोश्चन बनकर आता है एक तो आपका बनकर आता है कि यूरोप में मानव का क्रिशी सोरूप किस परकार सिर्ट को आपको पदनाँ ओका थोड़ा खाऊ को में होगा किस चेत измен कि तरसे आपको तोड़ाइन रखना होगा कि यहां और यहां पर इंपोर्टेंट रहता है चौत न्याव पाशान करांति का न्या मतलब न्य पत्थर की किरांति के तोर्पे हम बोलते हैं, इसके अंदर में सबसे पहले तो आता है कि देखो, अब न्य-न्य पत्थर मतलब क्या, पहले भारी-वारी ओजार बना रेजे, तो पहला टॉपिक आता है, ओजारों के न्दर में क्या परिवर्तन हुआ, उसको लेकर ठीके इससे पहले का जो टाइम परेड़ था पुरा मतलब पुराने पत्थरों का यूग पुरा पाशान काल और परिवर्थित नव पाशान काल जो नए पत्थर का यूग जो शुरू हुआ उन दोनों के बीच में जो ओजार थे उनके में डिफ्रेंस क्या था इसके उपर ए रहे थे ठीक है और हलके हलके होते थे उनको carry करना असान होता था और उनको सिकार करने में भी असानी होती थी ठीक है तो इस तरह सा थोड़ा सा उजारों परिवर्तन वाथ कौन-कौन से नए उजार थे ठीक है आप वहाँ पर बता सकते हो और अच्छे से उसको describe कर सकते हो number मि मिन्ली जीवण जो वैपन होता था सिकार और संघ्रहन पर बेस्ट होता मेली सिकार करते तो gram करते थे पर नव पाशान के अंदर में वो कृशी वेबस्था के और जा रहे दो । यहां पे यह दो टॉपिक इंपोर्टन्ट रहती है ठीक है पाँच वाट यहां पर जो आपका टॉपिक बनता है दुनिया पे इसका किस प्रकार से अषर हुआ दुनिया पर आसर क्या होता है कि दिरे दिरे दिको आप पक्रिशि हो रही तो कृषी की विस्तार होने लगता है लगते है अलग लगतर से यूज और पिर आगे आपका कास्य यूज़ करनायेगा तो जहां पर हम कास्य का यूज करना शुरू करेंगे उसकी साफसपना उजार बनाना शुरू करेंगे पहले पत्थर का बना रहते हैं अब दिरे-दिरे उजार में भी परिवर्तना आएगा आपने रहन सेन में परिवर्तना आएगा लेखन कला सीखेंगे तो उस तरीके से ही अगला हमारा second topic स्टार्ट होगा, second unit स्टार्ट होगा आपको comment करके बताना है ये unit कैसा लगा, अगर आपको वीडियो ची लग रही है तो मुझे comment जरूर किजेगा, आपको अपना response दीजेगा हमें अच्छा लगता है, motivation होती है आपके एक-एक response से और साथ-साथ में हमें ये भी समझ में आता है कि हाँ, ये वाले चीजे हमें यहाँ पर improve करने की जरूत है आपका जो भी suggestion हो, comment करके दीजिए ठीक है, जो भी suggestion होगा, मुझे को accept करेंगा और उसको improve करने की courses करेंगे ठीक है, और आगे की वीडियो चीए तो जरूर बताएगा कि आगे की वीडियो और बनाना है या नहीं बनाना है क्योंकि कल exam में ज़्यादा time है नहीं आपके पास भी ठीक है, तो ये वीडियो उतना ज़्यादा helpful भी नहीं रहेगा क्योंकि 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 क्यो